तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे क्रिया शारीर विज्ञान के चैप्टर नंबर सिक्स के बारे में, जो कि मन और आत्मा है। इनमें से आज की वीडियो में हम इसके पार्ट फर्स्ट के बारे में बात करेंगे, जो कि हमारा टॉपिक होगा मन। इसमें सबसे पहले देखेंगे कि मन की निरुक्ति क्या है, मन के पर्याय, उसके बाद मन की परिभाषा, मन के लक्षण और मन के गुण। मतलब टोटल मिलाकर के जो पाँच पॉइंट है वो आज आज की वीडियो के पार्ट फर्स्ट में कवर करेंगे। इसके बाद में जो मन टॉपिक के बचे हुए जो भी टॉपिक है, जो भी पॉइंट है, वो आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो की पार्ट सेकंड उसमें बात करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि मन की निरुक्ति क्या है। मन्यते ज्ञायते, मतलब जिसके द्वारा मनन करके ज्ञान करने की क्षमता होती है उसे अपन क्या बोलते हैं, मन कहते हैं। पर्याय की बात करते हैं तो चित्त, हृदय और मानस, मतलब हृदय के जो हृदय, चित्त और मानस जो है वो मन के पर्याय बताए गए हैं। उसके बाद में अगर परिभाषा की बात करें तो परिभाषा है दोस्तों, शरीर की वो वे इंद्रिय जिसमें मनन या सोच विचार करके निर्णय लेने की क्षमता या योग्यता होती है, उस उभयनेंद्रिय को मन कहते हैं। आचार्य चरक का कहना है कि जो शरीर में तीन प्रकार की जो इंद्रिय बताई गई है, ज्ञानेंद्रिय, कर्मेंद्रिय और उभयनेंद्रिय, इसमें से मन जो है वो क्या है, उभयनेंद्रिय है। और उभयनेंद्रिय होने के साथ साथ मन के बारे में बताया है कि इसमें सोच विचार करके लेने की क्षमता या योग्यता होती है, इसी कारण इसको अपन क्या बोलते हैं, उभयनेंद्रिय को जो है मन कहते हैं। आचार्य चरक ने मन की गणना नौ कारण द्रव्य के अंतर्गत की है। जब हमारा द्रव्य वाला टॉपिक चल रहा था पदार्थ ज्ञान, तो उस टाइम पे हमने देखा था कि द्रव्य की जो प्रकार है उसमें कारण द्रव्य और कार्य द्रव्य, दो प्रकार के द्रव्य अपन ने देखे थे। कारण द्रव्य की जो संख्या है वो आचार्य चरक ने नौ बताई है, जिनकी अगर अपन बात करें तो खादिन्य आत्मा मन कालो दिशश्च द्रव्य संग्रह, मतलब कि ख का मतलब है आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। ख का मतलब जितने भी पंच महाभूत है वो ख से आपको यहाँ पर लेना है। उसके बाद मन, आत्मा, काल और दिशा, ये नौ कारण द्रव्य जो है बताए गए हैं। उत्पत्ति की बात करें तो मन की उत्पत्ति जो आचार्य सुश्रुत ने मन की उत्पत्ति सृष्टि उत्पत्ति के दौरान सात्विक एवं राजसिक अहंकारों से एकादश इंद्रियों के रूप में होना बताया गया है। जब हमने पदार्थ विज्ञान के जो टॉपिक पढ़ रहे थे तो उस टाइम पे हमने जब सृष्टि उत्पत्ति क्रम को देखा था तो उस सृष्टि उत्पत्ति क्रम के अंतर्गत अपन ने देखा था कि जब सात्विक और राजसिक अहंकार जब आपस में मिलते हैं तो इस सात्विक और राजसिक अहंकार के आपस में मिलने से ही जो है वो मन या उभयनेंद्रिय की उत्पत्ति होती है। मतलब होने में तो जो है वो पांचों जो भी ग्यारह इंद्रिय है उन ग्यारह इंद्रियों की उत्पत्ति होती है, जिसमें से मन भी क्या है, एक इंद्रिय ही तो है, उभयनेंद्रिय है, इसलिए मन की उत्पत्ति भी जो है राजसिक और सात्विक अहंकारों के अहंकारों से ही होना बताया है। आचार्य सुश्रुत ने भी इसी तरह से बताया और आचार्य चरक का भी यही कहना है। मन के लक्षणों की बात करें तो दोस्तों मन के लक्षण है कि आत्मा, इंद्रिय एवं विषय इनके सन्निकर्ष में भी ज्ञान का भाव या अभाव होता है। मतलब जब आत्मा जो है वो इंद्रियों के साथ में और इंद्रिय अपने विषय के साथ में जो है वो सन्निकर्ष करता है, सहयोग करता है, तो उसके परिणाम स्वरूप ही ज्ञान की उत्पत्ति होती है। अब इन चारों के साथ में आत्मा, इंद्रिय और विषय, इनके साथ में अगर मन की उपस्थिति होगी, ये चारों मिल, ये तीनों जो है वो आपस में सन्निकर्ष है, सन्निकर्ष की अवस्था में है या इनमें सहयोग है, लेकिन मन अगर इनके साथ में उपस्थित नहीं है तो ज्ञान की उपस्थिति, ज्ञान की अनुभूति जो है वो नहीं होगी। मतलब मन क्या है कि किसी भी वस्तु के ज्ञान को प्राप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि आत्मा, इंद्रिय और विषय इन तीनों का सहयोग होने के बावजूद भी अगर मन का सहयोग नहीं होगा इनके साथ में तो ज्ञान की उत्पत्ति नहीं हो सकती। मतलब कि ज्ञान की उत्पत्ति के लिए मन का सहयोग जो है वो आत्मा, इंद्रिय और विषय इनके सन्निकर्ष या इनके सहयोग के साथ में होना जरूरी है। अगला जो मन का लक्षण बताया वो है कि ज्ञान का होना या न होना जो है वो मन का लक्षण। अगर ज्ञान की प्राप्ति हो रही है इसका मतलब मन जो है वो प्रॉपर कार्य कर रहा है, मन का जो भी काम है, जो भी कार्य है वो कार्य उसका प्राकृत क्रम जो है वो ठीक प्रकार की प्राप्ति नहीं होती, इसका मतलब मन के द्वारा कार्य जो है वो ठीक तरह से नहीं किया जा रहा। उसके बाद दोस्तों लास्ट पॉइंट जो आता है आज की वीडियो का और आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, वो है कि मन के गुण। मन के गुण के लिए आचार्य चरक ने शारीर स्थान में एक श्लोक बताया कि अणुत्वम मत च एकत्वम द्वि गुणो मनसा स्मृतो। मतलब आचार्य चरक ने शारीर स्थान में बताया कि अणुत्वम च एकत्वम, अणु अणु और अणुत्व मतलब कि अणु या सूक्ष्म, और च एकत्व मतलब कि एक होना या एकत्व होना, ये दो गुण जो है वो मन के आचार्य चरक ने शारीरिक स्थान में बताया। आचार्य चरक ने मन के दो गुण अणुत्वम और एकत्वम का उल्लेख किया है। अणुत्वम का मतलब क्या होता है? अणुत्वम का मतलब नाम से पता चलता है कि सूक्ष्म, मतलब कि मन जो है वो क्या होगा, छोटे आकार में होगा। ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा जो है वो मन को नहीं बताया गया, एक छोटी सी एक सूक्ष्म जो है वो माइक्रो जो है वो मन को बताया गया है। मन को सूक्ष्म न मानकर वृहद परिणाम का माना जाए तो यह आकाश की तरह व्यापक होगा। जिस प्रकार से व्यापक आत्मा सभी इंद्रियों से एक साथ संबंध स्थापित किए रहती है, उसी प्रकार से मन को भी जो है सभी इंद्रियों से संबंध स्थापित किए रहना चाहिए। अब जिस तरह से आत्मा जो है वो इंद्रियों के साथ में, इंद्रिय अपने विषय के साथ में सन्निकर्ष कर रही है, एक समय में जो है वो बहुत सारी चीज़ों के साथ में बहुत सारी इंद्रियों का जो है अपना जो भी कर्म है उसको कराने का कार्य कर रही है, तो मन को भी जो है वो एक साथ में एक समय में जो है बहुत सारी चीज़ों के साथ में अगर जो है वो मिलना चाहिए। जो अगर मन जो है वरद होता है तो उस स्थिति में इनका एक समय में जो है वो बहुत सारी इंद्रियों के साथ में सहयोग होने चाहिए, लेकिन एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है। एक टाइम में मन जो है वो एक इंद्रियों के साथ में जुड़ पाता है और उसी से ज्ञान की उत्पत्ति करा पाता है, ज्ञान को जो है वो ग्रहण करा पाता है। मन जो है वो क्या है, अणु है, मतलब सूक्ष्म है। सूक्ष्म होने की वजह से वो एक समय में एक के साथ में ही क्या होता है, वो कर पाता है, सन्निकर्ष कर पाता है। परंतु वास्तव में व्यवहारिक तौर पर ऐसा नहीं होता, क्योंकि यदि ऐसा होता तो सभी वस्तु का ज्ञान एक साथ होना चाहिए, लेकिन सभी वस्तु का ज्ञान एक साथ ना होकर के पृथक पृथक ज्ञान की जो है प्राप्ति होती है। इसलिए मन को जो अपन क्या बोल सकते हैं, सूक्ष्म या अणु जो है वो बोल सकते हैं। अतः स्पष्ट है कि मन वरद न होकर के सूक्ष्म या अणुरूप में होता है। इसके बाद में एकत्व जो कि मन का दूसरा गुण जो आचार्य चरक ने सारे स्थान में बताया वो है एकत्व, मतलब एक होना। मन जो है वो एक है। मन एक समय में एक ही विषय को ग्रहण करता है, अर्थात मन अनेक न होकर के एक ही बताया गया है। अगर इसको एक एग्जाम्पल के रूप में बात करें तो आचार्य चक्रपाणि ने एग्जाम्पल जो है अपनी टीका में बताया है, और वो है कि जब आप एक हज़ार कमल के पत्तों को लेकर के और उसको उस उन एक हज़ार कमल के पत्तों को एक के ऊपर रख एक के ऊपर एक रख के उन पे छेदन करते हो, तो छेदन के परिणाम स्वरूप छेदन करते हो तो छेदन करने के टाइम पे आपको ऐसा लगता है कि सभी पत्तों का जो छेदन है वो एक साथ हुआ है, लेकिन एक्चुअल में आपको इसलिए ऐसा लग रहा है क्योंकि जब आप छेदन कर रहे हो तो उस छेदन के दौरान उन पत्तों के छेदन के मध्य पाए जाने वाले जो समय अंतराल है, मतलब एक पत्ते का छेदन हुआ और दूसरे पत्ते का छेदन हुआ, इन दोनों के इन दोनों के बीच की जो टाइम ड्यूरेशन है वो टाइम ड्यूरेशन बहुत ही कम है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि सारे पत्तों का जो छेदन है वो एक साथ हुआ है, लेकिन एक्चुअल में एक पत्ते का छेदन हुआ, उसके बाद दूसरे पत्ते का छेदन हुआ, फिर तीसरे पत्ते का छेदन हुआ, इस तरह से जो एक के बाद एक जो है उसका छेदन हुआ है। तो इसलिए बोला गया है कि मन एक होने की वजह से और सूक्ष्म होने की वजह से एक समय में एक ही इंद्रिय के साथ में सन्निकर्ष कर पाता है। चूँकि एक इंद्रिय से सन्निकर्ष किया, उसके बाद में दूसरी से सन्निकर्ष किया, तो एक इंद्रिय से सन्निकर्ष और होने के बाद में दूसरी इंद्रिय के साथ में जब सन्निकर्ष कर रहा है तो उन दोनों के बीच का जो टाइम टाइम ड्यूरेशन है वो क्या है, बहुत ही कम है। इसलिए आपको ऐसा लगता है कि एक समय में बहुत सारे इंद्रियों के साथ में सन्निकर्ष कर रहा है, लेकिन एक्चुअल में एक समय में एक ही इंद्रिय के साथ में सन्निकर्ष इसके द्वारा किया जाता है। तो आचार्य चक्रपाणि ने जो अपनी टीका में जो ये एग्जाम्पल देके बताया कि एक हज़ार पत्तों को आप कमल के पत्तों को एक साथ रखो, फिर उनका छेदन करते हो, तो आपको समय का अंतराल बहुत कम होने की वजह से आपको ऐसा लगता है कि एक समय में ही जो है सभी का छेदन हो गया, लेकिन वास्तव में ऐसा हो नहीं रहा। एक समय में जो है वो केवल एक ही पत्ता छेदन हो रहा, उसके बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, चूँकि इनके बीच का समय अंतराल बहुत कम है। अब समय अंतराल कम है तो आपको ऐसा लगा कि सारे पत्तों का छेदन जो है क्या हुआ, एक साथ हुआ है। तो ये एग्जाम्पल जो है बहुत अच्छे से आप इसको समझ सकते हो कि एकत्व अण जो मन है वो एक है और सूक्ष्म क्यों बताया गया है, इसको आप अच्छे से इस तरह से समझ सकते हो। उसके अलावा दूसरा एग्जाम्पल जो आचार्यों ने बताया वो बताया कि ठीक इसी प्रकार से कक्षा में अध्ययन काल के दौरान छात्र पहले सुनता है, समझता है, तब लिखता है। इस कार्य में इंद्रिय एक साथ प्रवृत्त न होकर पृथक पृथक प्रवृत्त होती है। जैसे एक एग्जाम्पल की और बात करें तो स्टूडेंट जो है क्लास में बैठा रहता है, तो स्टूडेंट क्लास में ऐसा नहीं है कि एक साथ समझ भी रहा है, लिख भी रहा है और पढ़ भी रहा है, ऐसा नहीं है। पहले वो समझता है, उसके बाद में उसको लिखता है, लिखने के बाद में उसको पढ़ता है, है ना। या फिर पहले वो समझता है, उसके बाद उसको पढ़ता है, पढ़ने के बाद में उसको लिखता है। मतलब सारी चीज़ें जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप में हो रही है। लेकिन एक्चुअल में लगता कैसा है कि एक ही साथ जो है समझ भी रहा है, पढ़ भी रहा है और लिख भी रहा है। क्यों? क्योंकि उनके बीच का समय अंतराल जो है वो क्या है, बहुत ही कम है। तो इस तरह से जो है वो अपन स्पष्ट कर सकते हैं कि मन जो है वो एक बताया गया है, जो आचार्यों ने बताया कि मन जो है वो एक है और उसके अलावा सूक्ष्म जो है वो सूक्ष्म प्रमाण का जो है वो मन को बताया। दोस्तों इसके बाद में आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें मन के पार्ट सेकंड के बारे में बात करेंगे, जिसके अंदर हम मन के विषय, मन के क्रम, मन का स्थान और सात्विक जो सात्विक प्रकृति आदि जो पुरुष होते हैं उनके लक्षण जो है वो आचार्यों ने क्या क्या बताया, इन चारों पांचों टॉपिक के बारे में आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो की पार्ट सेकंड उसमें बात करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया कि मन के गुण जो है वो कौन कौन से बताए गए, मन के लक्षण जो है वो आयुर्वेद में क्या क्या बताए गए, उत्पत्ति क्या है, परिभाषा क्या है, पर्याय और उसकी निरुक्ति के बारे में।